जो टॉप टेन जो आर रेटेड मूवीज़ है ना ऑल टाइम जिन्होंने बॉक्स ऑफिस फाड़ दिया तो नंबर दस पे आती है फिफ्टी शेड ऑफ ग्रे। अगर तुम ठरकी हो ना इस मूवी को देखो जाके नेटफ्लिक्स पे, इसने कमाए थे five sixty nine million fucking dollars, ठीक है। नौ पे आती है the hangover part two, इसके तीनों पार्ट्स और ट्रायोलॉजी देख सकते हो तुम इसे भी। इसने कमाए थे दूसरे पार्ट ने five eighty six million dollars, ठीक है। उसके बाद आठ पे आती है the passion of Christ जो 2004 में रिलीज़ हुई थी, उसने 2004 में रिलीज़ होकर इन 612 मिलियन डॉलर्स कमाए थे। फिर आती है साथ में अपने लोगन चाचा की आखिरी मूवी वुल्वरीन की लास्ट मूवी, ठीक है, जिसने कमाए थे सिक्स नाइनटीन मिलियन डॉलर्स, ठीक है। डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे अवेलेबल, देखो जाके। फिर छठे पे आती है डिटेक्टिव चाइना टाउन दो हज़ार इक्कीस में रिलीज़ हुई थी, इसने कमाए थे सिक्स एट्टी सिक्स मिलियन डॉलर्स, ठीक है। फिर पाँचवें पे आती है इट दो हज़ार सत्रह में रिलीज़ हुई थी, कमाए थे सात सौ मिलियन डॉलर्स, ठीक है। चौथी पे आती है thematrixreloaded दो हज़ार तीन में आई थी, दो हज़ार तीन में भी आके सात सौ इकतालीस मिलियन डॉलर्स कमाए थे, नेटफ्लिक्स पे अवेलेबल है, देख जाके देख सकते हो। फिर आती है डेडपुल, फेवरेट है अपनी, ठीक है। डेडपुल आती है दो हज़ार सोलह में, इसने कमाए थे सात सौ बयासी मिलियन डॉलर्स। उसके साथ आती है डेडपुल टू दो हज़ार अठारह में, इसने कमाए छः चार डॉलर ज़्यादा सात सौ छियासी मिलियन डॉलर्स, डिज्नी प्लस हॉटस्टार ये भी अवेलेबल है। और नंबर वन पे आती है जोकर, जिसने कमाए, अमेज़न पे अवेलेबल है, जिसने कमाए सारे रिकॉर्ड तोड़ के वन बिलियन फकिंग डॉलर्स, ठीक है। और इससे साबित होता है यार आर रेटेड जॉनर है ना, लोगों को देखना पसंद है यार। जैसे कि इन इंडिया का एग्जांपल लूँ तो कबीर सिंह, ठीक है। कबीर सिंह रिलीज़ हुई, एटीन प्लस थी, फिर भी लोग देखने गए, देखने गए, देखने गए, और मूवी ने कमाई अप्रॉक्स दो ढाई सौ, दो सत्तर, दो सौ अस्सी करोड़। तो तुम इमेजिन कर सकते हो ना कि आर आर रेटेड जॉनर भी एक्सपेंड हुआ है यार, इंडिया में भी एक्सपेंड हुआ है। अगर तुम अच्छे से बनाओगे तो बिकेंगी यार मूवीज़, ठीक है। और मूवीज़ चलती हैं यार आर रेटेड भी, यूथ बड़ा हो गया, बच्चे थोड़ा ना ज़िंदगी भर बच्चे रहेंगे, वो यूथ बड़ा हो गया, वो आर रेटेड देखना चाहेंगे। ज़्यादातर ये फिफ्टी शेड ऑफ ग्रे वाली चीज़ें ज़्यादा देखते हैं, खून खराबा भी और ऐसी वीडियोस देखने के लिए लाइक सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।